हेलो एविवन, मैं हूँ बीना और टैंगी केचन में आपका स्वागत है आज हम दाल रोल्स बनाएंगे जो कि बहुती कम इंग्रीडेंस से बनने वाले दाल रोल्स है और काफी कृस्की और टेस्की दाल रोल्स बन के तयार होते हैं तो आप इस दाल रोल्स को घर पे जरूर रहा कीजिए तो चलि हम डाल रोल्स बनाना शुरू करते हैं पीली मूंग डाल रोल्स बनाने के लिए मैंने यहां पे एक कप पीली मूंग की डाल जिसे मैंने दो घंडे पहले भीगो के फिर कूकर में है बहुत ही कम पानी डाल के इसे बोईल करके लिया हुआ है दाल को हम एक फिसल आने के सहले हिम मुंग दाल है वो काफी जल्दी बॉयल हो धाती है तो मैंने बोईल करके फिल लिया हुई है, एक प्या प्याज को मैंने बारी काट के लिया हुआ है आधा कप ब्रेड क्रम्स वन फोट कप धनिया धनिया को मैंने साफ पानी में धोके फिर काटके लिया हुआ है तीन हरी मींच एक हीच अद्रक का टुकड़ा और साथ लौसन तीनों की पेस्ट मैंने साथ में बना के लिए हुई है नमक हम लेंगे स्वाद अनु के अंदर डाल को डालेंगे डाल को मैंने डाल दिया है अब इसे मिक्सी के जार को ढखके हम इसे पीस लेंगे डाल को मैंने पीस कर बड़े बर्दन में निकाल लिया है अब इसमें हम फ्रेश ब्रेड क्रम्स काटी हुई प्याज अद्रक हरी मिर्च और लैसन का पेस्ट हल लाल में proper binding आये इसलिए हमने breadcrans का इससमाल किया है mixer बनके तयार है तो अब हम इस mixer में से rolls बनाएंगे rolls बनाने के लिए हम बड़े निम्भू के साइज का हम डोलेंगे और दो हाथ की साय चासे हम ऐसा cylindrical roll बना के तयार करेंगे तयार किया हुआ rolls को हम प्लेट में रखेंगे और इस प्रकार सारे rolls बना के तयार करेंगे मैंने तेल को गेस के उपर गरम कने के लिए रख दिया है तेल गरम हो गया है तो अब rolls को हम fry कने के लिए तेल में डालेंगे रोल्स को हम दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन और क्रिप्स होने तक फ्राय करेंगे रोल्स को हम चेक करेंगे रोल्स है वो गोल्डन फ्राय होके तयार है और काफी क्रिस्प रोल बनके तयार हुए है तो रोल्स को हम फ्लेट में निकालेंगे और इस प्रकार बचे हुए सारे रोल्स फ्राय करके तयार करेंगे बचे हुए रोल्स को भी हम फ्राय करेंगे रोल्स को फ्राय करते समय तेल हमें अच्छा गरम चाहिए डाल को बोल करते समय अगर डाल में ज़्यादा पानी गिर जाए तो ब्रेड क्रम्स है वो ज़्यादा डाले क्योंकि अगर मिक्सर में प्रोपर बाइंडिंग नहीं आया होगा तो रोल्स है वो फ्राय करते समय फट जाएंगे और तेल है वो रोल्स के अंदर ज़्यादा चला जाएगा तो जब डाल बोईल करने के लिए रखे तो डाल में हैं बहुत ही कम पानी डाले और उसे बोईल करें डाल रोल्स बनके तयार है काफे क्रीस्प और टेस्टे बने है तो आप इस डाल रोल्स को घर पे जरू ट्राइ कीजिए और मुझे कॉमेंट में फिडबेक दीजिए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है अगर आपको मेर वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके दुबार आप फिर मिलेंगे तब तेक लिए थेंक यू बाई